सब बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी worksheet नंबर तेईस क्लास आठवीं विज्ञान डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है, आपका रिप्रोडक्शन इन Animals का चैप्टर चल रहा है, जंतुओं में जनन। Till now we have read about the fertilization और उसके type. Now will run about the what happens after fertilization के बाद क्या होता है। So zygote is formed after the fusion of male gamete and female gamete, that is after fertilization. निषेचन के बाद नर युग्मक और मादा युग्मक के संलय से युग्मजन, युग्मनज का निर्माण होता है। उसके बाद जो है डेवलपमेंट, भ्रूण का विकास होता है। So fertilization result in the formation of zygote which begins to develop into an embryo. आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पर फर्टिलाइजेशन हो गई, ये जाइगोट बन गया और फिर ये एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो रहा है। तो निषेचन के परिणामस्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। बार बार विभाजित होकर वो कोशिकाओं के गोले में बदल जाता है, जिससे भ्रूण कहते हैं। तो निषेचन के बाद युग्मनज और फिर ये भ्रूण का निर्माण हो रहा है। उसके बाद आप देखोगे fusion of male and female gamete के अंदर the embryo gets embedded in the wall of the uterus for further development. यहाँ से जो एम्ब्रियो चलकर जो है यूट्रस की वॉल में चला जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हो, और फिर जो है वो एक शिशु के रूप में बनना शुरू हो जाता है जब उसके जो है अलग-अलग अंगों का निर्माण होगा, जैसे हाथ, पैर, आँख, नाक। तो ये जो डेवलपमेंट ऑफ फीटस जो है जब पूरा हो जाता है तो बर्थ होता है। भ्रूण गर्भाशय की दीवार में रोपित होकर विकसित होता है। गर्भाशय में भ्रूण का विकास होता रहता है। धीरे धीरे अंगों जैसे हाथ, पैर, सिर, आँख, कान, नाक आदि का विकसित होता है, जैसे आप देख सकते हैं रोपित भ्रूण। और ये फिर जो है यहाँ पे फीटस का निर्माण होता है जब पूरा विकास हो जाएगा। प्रश्न उत्तर में पहला प्रश्न है, give two difference between a zygote and a fetus. ये उत्तर है इसका। Zygote is a fertilized egg formed by the fusion of male sperm and egg. Fetus is the stage of embryo which show all body parts in mature organism. इसमें एक वेल डिफाइंड बॉडी एब्सेंट होती है, इसमें प्रेजेंट होती है। सेकंड का आंसर ये है कि in which female reproductive organ does the embryo gets embedded, uterus. फिर डिफाइन करना एम्ब्रियो और फीटस को, तो आप यहाँ से लिख सकते हैं। तीसरे को true and false, new human individual develops from a cell called gamete. So जो गैमेट्स हैं उससे डेवलप होता है कि नहीं, true. Egg laid after fertilization is made up of single cell, true. A zygote is formed as a result of fertilization, true. An embryo is made up of single cell, false. New human being develops from a cell called gametes, तो यहाँ पर भी ये फॉल्स आएगा। असल में गैमेट्स तो मिलकर जो है बनाते हैं जाइगोट, तो जाइगोट से होता है ये। एक युग्मनज और गर्भ के बीच के दो अंतर लिखे, तो आप यहाँ पे उत्तर देख सकते हो, दोनों अंतर लिखे हुए हैं। यह एकल कोशिका होती है, बहुकोशिका होती है। दूसरा, मादा के किस जनन अंग में भ्रूण का रोपण होता है, तो गर्भाशय। तीन में परिभाषा भ्रूण और गर्भ की। चौथा, सही गलत में कोशिका जो मनुष्य में नए जीवन का प्रारंभ है युग्मक कहलाती है, तो वो युग्मक नहीं युग्मनज कहेंगे, तो ये फॉल्स है, असत्य है। निषेचन के बाद अंडाणु एक पूर्ण एकल कोशिका में बदल जाता है, सही। निषेचन के परिणाम एक युग्मनज बनता है, सही। एक भ्रूण का एक एकल कोशिका से बना होता है।
फॉल्स, क्योंकि भ्रूण में विभाजन होने के बाद बनता है तो उसके अंदर एकल कोशिका नहीं होती। तो उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद।